एबीपी गंगा की टीम आज यहां बद्रिनाथ हाईवे पर विश्णू परियाग में है और जो तभाई पिछले रविवार को हुई जो एवलांच आया था उसने रेणी गाम के बाद तपोवन और जोसी मट के आसपास के इलाकों में जो विद्वन्स किया उसकी एक तस्वी पता सुनि आज में होगोगा जब मलबा गर्ब ग्रही तक चला गया है यह भगवान विश्णू नारेण का मंदीर है और इस मंदीर में यह घंटी देखिए कि इस पर इस पर सकाफा सी किचड़ के आप यहां नीचे आईए यह गर्प ग्रहा है इस गर्ब ग्रह में अंदर तक जहां भगवान विश्णू की मूर्ती रखी है वहां तक पूरा कीचड चला गया है यह कीचड इस बात की गभाई दे रहा है कि जो आपदा आई थी वो सामान्य आपदा नहीं थी भले ही यहां जान की हानी ना हुई हो लेकिन भगवान के गर्ब ग्रह तक किसी प्राकर्तिक आपदा का एक आकर्मन करना यह इस बात का संदेज देता है कि यहां पर कुछ ना कुछ गड़बड हो रहा है हिमाले की कंद्राओं में और यह भूगर भी सरंचनाएं हैं उनमें कुछ ना कुछ तबदीली हो रही है अब मैं दूसरी चीज आपको दिखाता हूँ यह ध्यान यो केंदर था विश्णु परियाक का आप यह देखें इसकी दिवारे टूट गई हैं इसके नीचे मलबा है और यहां हम यह इसके सीसे उपर तक आप देख सकते हैं किस तरह से चटक गए हैं और शीसे चटके और इसका इस्ट्रेक्चर पूरा तूट गया और यह एक तरह से धोली गंगा की तरफ लटक गया है यह अपनी कहानी जैसा एक माहुल यहां बन गया है यह निसान खुद ही एक कहानी बता रहे हैं उस तभाई की जो हुई है उस एवलांज की जिसने ये तबाही की है एक चीज मैं आपको और दिखाता हूँ ये देखिएगा काफी खतरनाक है और यहाँ चुकि नुक्सान इतना हुआ है कि जानमाल की हानी हो सकती है आप नदी की गहराई देखिए आप अगर नदी की गहराई देखेंगे तो ये नदी की गहराई देखकर आपको अंदाज लग जाए ये धोली गंगा है थोड़ा सा आगे पसो मिटर आगे जाकर ये अलक नंदा में मिल जाती है अब जैसे नदी के बहाव के साथ आप इधर आते हैं मुझे भी लगता है कि मैं यहाँ थोड़ा सा जोखिम ले रहा हूं लेकिन ये इस्ट्रेक्शर कभी भी नदी में गिर सकता है इतना ये लटक गया है आप इसकी हाइड देखें और नदी की गहराई देखें नदी किस तरह से ऊपर आई वो एवलांज जब आया उसका कितना वेग था वो उपर तक आ गया अभी हम यहाँ से ये मैंने आपको दिखाया ध्यान योग केंद्र और ये दिखाया मैंने मंदिर का गर्ब ग्रह अभी मैं आपको अपने साथ एक जगह और लेकर चलता हूँ आप मेरे साथ चलिए चुकि ये तभाही जो हुई है ये सामाने नहीं है और जिस तरह से ये हुई है वो एक इसारा करती है कि जो मानव जनित जो चीजें हैं वो यहाँ पर तभाह करने के लिए काफी हैं चुकि अब जो प्राणी है, जो मानव है, उसको थोड़ा सा इस बात के लिए समझना पड़ेगा, अब ये इधर हम आते हैं, तो ये जो एक है, ये ये तीन मंदिर यहां है, ये तीन मंदिर है और ये इधर दो मंदिर ये हो गए, एक ये हो गया, इसके गर्ब ग्रह में मलब देखिए, ये भगवान कैदार का मंदिर है, जो यहां बनाया गया है, ये नंदी की मूर्ती है, ये नंदी है और वो भगवान कैदार का तिर्शूल है, तो विष्णु परियाग में, जहां जो विष्णु धाम है, वहां पर कैदार भगवान का भी एक ये छोटा मंदिर, यहां अज बाद का प्रतीक है कि भगवान कैदार जो है यहां भी विराजमान है वैसे तो वो सर व्यपि है सभी जंगे विराजमान है भगवान रिश्णु भी सभी जंगे विराजमान है लेकिनके गरब-गरह को आप थोड़ा ठीक से देखिए कीचड अंदर तक चला गया क कैदारनात मंदिर में भी कीचड अंदर चला गया था गर्ब ग्रह में और यहां भी भगवान कैदार की मूर्ति तक यह कीचड जा पहुचा अब यह इधर आपको दिखाता हूं यह कीचड देखें यह मलबा क्रीब नदी से 100 फिट उपर है और 100 फिट नहीं मैं कहूंगा 200 फ यह घाट बह गया है यहां एक घाट था उसका सफाया हो गया है सामने घाट था उसका सफाया हो गया है यह एक संगम है यह विश्णु प्रियाग है वो उधर से धोली नदी आई और इधर से अलक नंदा यह दोनों नदिया यहां मिल गई और दोनों के मिलने के बाद यहां से जहां दोनों संगम हो रहा है यहां से एक अलक रंदा ही रह गई और धोली गंगा का अस्तित्व यहां पर समाप्त हो गया है तो मैं यह तभाही के निसान यहां इसलिए दिखा रहा हूं कि जब भगवान के मंदिर के भीतर तक मलबा जा सकता है और बहुत सारी चीजे को विश्रु प्रियाग में जो तभाई हुई है जो मंदिर के गर्भ ग्रह में मलबा 200 फिट ऊपर नदी तल से 200-300 फिट ऊपर जो मंदिर उनके गर्भ ग्रह में मलबा अंदर घुज गया और जितना यहां मलबा पढ़ा है उसको साफ करने में अभी समय लगेगा उसके लि कर चिंता कर रहे हैं कि कैसे हालाद को सोधारा जाए गलेशियर को कैसे बचाया जाए हिमाले को कैसे बचाया जाए तो अब मेरा यहां आपको यह सब दिखाने का मकसद यह था कि आपका जो वेग था वो केवल जो टनल नीचे थी उस तक नहीं था यहां मंदिर है जो 300 एबीपी गंगा के लिए अजीत सिंग राठी एबीपी गंगा खबर आपकी जवाँ आपकी